acharyaji, अभी हम रिलेशनशिप्स की बात कर रहे थे, तो कई बार हमने देखा है कि रिश्ते बनते हैं, टूट जाते हैं, फिर बन जाते हैं, तो ये जो सिलसिला है इसको क्या एस्ट्रोलॉजिकली ठीक किया जा सकता है?
हम्म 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 एस्ट्रोलॉजिकली ही ठीक किया जा सकता है। गिरते हुए को सबसे पहला आवश्यक है सपोर्ट, सहयोग, और उससे भी ज्यादा आवश्यक है होप।
सपोर्ट, करेक्ट,
वो मिलता ही एस्ट्रोलॉजी में है। आपसे कुछ भी बुरा से बुरा काम हो गया हो, आपसे कितना भी बड़ा आपका नुकसान क्यों नहीं हो गया हो, सिर्फ और सिर्फ Jyotish ही है जहां पर आपको ये कहा जाता है कि ये सारी की सारी चीजें, ये सारा का सारा दारोमदार, ये सारी की सारी जिम्मेदारी ग्रहों की है, आपसे कुछ नहीं हुआ, आपने नहीं, आपके ग्रहों की वजह से ऐसा हुआ है और आपको उसी समय हो पाता है, आप फिर से खड़े हो सकते हैं।
क्या बात है,
ये आपकी अपनी ऊर्जा है जिसे सिर्फ जागृत करने की आवश्यकता है। आपको उस बात को मानने की जरूरत है कि हाँ, ये मैं जानता हूं, इस समय तक ये खराब है, इसके बाद ये समय आएगा जब मैं ठीक हो जाऊंगा।
ये ठीक हो जाएगा
अब मुझे और ज्यादा मेहनत करनी है, और ज्यादा परिश्रम करना है, सही दिशा में जाना है और इस प्रकार से प्रयत्न करना है कि हाँ, मुझे ठीक होना ही है।
ही है। acharyaji, इस वक्त तो आप अपना भाग्य विधाता बनना या नहीं बनना तो पता नहीं, अभी आपको भाग्य विधाता ज़रूर सबने समझा हुआ है, तो इसीलिए आप हमारे नेक्स्ट कॉलर से बात करें ताकि उनको भी एक दिशा मिले।
जी बिल्कुल, बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है,
हेलो,
हाँ जी।
लव विद एस्ट्रोलॉजी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अपना नाम बताएं,
आ, मेरा नाम नीता कानानी है।
कहाँ से बोल रही हैं आप?
आ, जी मैं हूँ अहमदाबाद की लेकिन मैं आज ऋषिकेश आई हूँ।
बिल्कुल स्वागत है आपका, बताइए।
जी आ, हाँ अब मेरा बर्थ ऑफ डेट तो एग्जैक्ट याद नहीं है मेरी मम्मी को जो है अभी हाल ही में सब सर्टिफिकेट में वो मैं आपको बता देती हूँ।
हम्म हम्म
First June nineteen seventy five.
हम्म
मेरा मेरा क्वेश्चन ये था कि करियर और मैरिज दोनों में मेरा कुछ सही नहीं गया रहा।
हम्म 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 हम्म।
आ, मैंने काफ़ी पढ़ाई भी की लेकिन कुछ इतना हो नहीं पाया। और शादी के लिए भी बहुत सारा मतलब बातें चली सिर्फ लेकिन उसमें भी कुछ हुआ नहीं। तो मैंने थकार करके फिर शादी नहीं करनी है ऐसा डिसीज़न ले लिया है।
एक तो आपको साधुवाद, धन्यवाद कि आप इस प्लेटफॉर्म को चुन रही हैं अपनी समस्या के लिए, और दूसरी एक बहुत महत्वपूर्ण बात, ये बात सिर्फ आपकी अपनी नहीं है, आपके माध्यम से बहुत सारे लोगों को इस बात का भान होगा, पता चलेगा कि ऐसी अव्यवस्थाओं का किस वजह से हमें सामना करना पड़ता है जब हमें जो चीज़ सबसे ज़्यादा प्रिय हो, जो चीज़ सबसे ज़्यादा आवश्यक हो और उसी चीज़ के लिए समझौता करके, जो अभी आपने थोड़ी देर पहले बोला कि मैंने ठान लिया कि अब मुझे विवाह नहीं करना,
जी। जी। जी।
जी।
ऐसा सामना करना बहुत काबिले तारीफ है, क्योंकि आपकी कुंडली कहती है कि आपके जीवन में सबसे बड़ा स्थान ही इसी चीज का रहा है। आपकी अपनी कुंडलिनी में वो पावर है, आपका जो सोल है वो बहुत स्पार्किंग है, उसका उसका कलर बहुत आकर्षक है और आप आप साक्षात साधना, साधन, साध्य, संपन्नता की ओर अग्रसर होने वाली जातक है।
जी।
तो मुझे लगता है कि आपको उपाय तो करने चाहिए। आपको अपनी साधना में कुछ मंत्रों का प्रकल्प रखना होगा।
जी।
सबसे पहला आपका मंत्र होगा ओम बल्लभम गजाननम। ओम बल्लभम गजाननम। ये मंत्र जैसे ही आप बोलेंगे तो आपके उन चक्रों पर हीलिंग महसूस होगी जो अभी कम एक्टिव हैं, जिनकी वजह से आपके काम नहीं हो पा रहे, जिसकी वजह से आप अपने बनाए हुए गोल को अचीव नहीं कर पा रहे और जो आप करना चाहते वहां तक नहीं पहुंच पा रहे, उस पर आपको बहुत बल मिलेगा।
जी acharyaji.
अगेन दूसरा आपको काम करना है बहुत खास तरीके से कि अपने पुराने कपड़ों का गरीबों में दान करें, इस मंत्र का जाप करें और अपनी उपासना में, अपनी साधना में सिद्ध कुंज का स्तोत्र को इंटर कराइए।
हाँ। जी।
जैसे ही वो करना शुरू करेंगी, थोड़े दिन कष्ट होगा, थोड़े दिन वो उच्चारण आपका बेहतर नहीं होगा।
जी।
शृणुदेव प्रवक्ष्यामि कुंजिका स्तोत्रमुत्तमम एन मंत्र प्रभावेण चंडी जापः शुभो भवेत। जब आप इसका वास्तविक उच्चारण कर संस्कृत का ही पाठ करेंगी तो आप देखेंगे कि आपके जीवन का वो मार्ग सुगम होगा, सफल होगा, जिस पर आप वास्तविकता में चलना चाहती थी, जिस पर आपको चलने की आवश्यकता है। दिशा अब आएगी आपके जीवन में। शायद इतने दिन का ये जो कल्पवास था, ये अज्ञातवास इसको कह सकते हैं, ये ऐसा समय था जिस समय में आपको ये कष्ट भोगना ही था और ये साधना थी।
जी जी।
अब आपकी उस साधना का फल है जो आपको आगे मिलेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद कॉल करने के लिए शो पे।
जी thank you.
Thank you. दोस्तों, अगर आपके मन में भी ऐसे कई सवाल हैं जो आपको परेशान कर रहे हैं, मिसगाइड कर रहे हैं, भटका रहे हैं, तो बिल्कुल परेशान मत होइए। बस फ़ोन उठाइए और इन नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। अपनी date of birth, time of birth and place of birth ज़रूर बताइए।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आप अपने विचार या सवाल कमेंट बॉक्स में लिख भी सकते हैं। आप आचार्य सतीश जी से मिलने के लिए हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारा नंबर है zero eight zero eight one four two six nine four zero.